दोस्तों, कुछ साल पहले बॉलीवुड की फिल्मों को बाइकआउट किया जा रहा था क्योंकि बॉलीवुड की ओर से अच्छी फिल्मों की कंसेप्ट नहीं आ रही थी। वही उनके कंपटीशन में थी साउथ की फिल्में, जहां पे एक से एक ज़बरदस्त स्टोरी पे बेस्ट अच्छी अच्छी फिल्में आ रही थी। लेकिन बॉलीवुड की ओर से ऐसी कोई भी एक ऐसी फिल्म नहीं आ रही थी जो हमें थिएटर में बिठा सके। लेकिन इसी बाइकआउट कंट्रोवर्सी के बीच में कुछ ऐसी अंडररेटेड फिल्में आई जिनमें कोई बड़ा स्टार तो नहीं है, लेकिन फिल्म की कहानी में दम है। एक ऐसी कहानी जो आपके दिमाग को घुमा के रख सकती है, एक ऐसी साइकोलॉजिकल थ्रिलर कहानी जो आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक चेयर से बांधे रखेगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको बॉलीवुड के ऐसी सात mind blowing psychological thriller film के बारे में बताऊंगा जो देखने के बाद आपके बॉडी के रोंगटे खड़े हो जाएंगे, यानी कि आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक उस फिल्म के साथ आप जुड़े रहोगे। तो टॉप सेवन में सेवन नंबर पे आती है कार्तिक कॉलिंग कार्तिक। फिल्म की कहानी जो वो काफ़ी सिंपल है, लेकिन इस कहानी को समझने के लिए आपको कहानी के साथ जुड़ना होगा। फिल्म में कार्तिक नाम का एक बंदा दिखाया गया है जो काफ़ी सक्सेसफुल होता है और वही उसकी एक गर्लफ्रेंड भी होती है। अब ऐसे में कार्तिक का एक डार्क सीक्रेट भी होता है जो लोगों को बता नहीं सकता, क्योंकि अगर लोगों को पता चला तो लोग उसे पागल कहेंगे। यही सोचकर वो किसी को बताता नहीं है। उसका डार्क सीक्रेट ये होता है कि हर सुबह पाँच बजे उसे एक फ़ोन आता है जहाँ पे सामने से कार्तिक नाम का बंदा कॉल कर रहा है, और ये कार्तिक कोई और नहीं बल्कि ये खुद ही है, यानी कि इसे सामने से खुद का ही कॉल इसे खुद को आ रहा है सेम आवाज के साथ। तो ये ऐसा क्या सस्पेंस है जिस वजह से इसे हर सुबह पाँच बजे खुद से ही कॉल आता है, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म के आखिर में इस कॉल का जो सस्पेंस दिखाया गया है वो देखना तो बनता है। बाकी फिल्म की कहानी बहुत ही नॉर्मल है सिवाय इस कॉल के, लेकिन इस कॉल के साथ जो बाकी की कहानी जो जोड़ी गई है वो देखना तो बनता है। तो मेरे ख्याल से ये फिल्म जो एक अंडररेटेड फिल्म है जो कि सस्पेंस और साइकोलॉजिकल थ्रिलर में सबसे ऊपर आती है। तो ये फिल्म आप एक बार जरूर देखना। ये फिल्म आपको youtube पे अवेलेबल है, आप वहां पे जाके इस फिल्म को देख सकते हो। अब नेक्स्ट फिल्म आती है गेम ओवर। ये कोई साइकोलॉजिकल थ्रिलर नहीं, लेकिन ये थ्रिलर फिल्म है। इस फिल्म की कहानी के अंदर दो कहानियां जो वो एक साथ चल रही होती है जो आगे जाकर एक कहानी में जुड़ जाती है। पहली कहानी आती है एक लड़की की जो कि एक गेम डेवलपर होती है, जो काफी होशियार होती है और वो एक कंपनी के लिए गेम डेवलप करती है। अब इसी के साथ साथ इस लड़की को जो वो नाइट फोबिया की बीमारी भी होती है, यानी कि उसे रात में अंधेरे से डर लगता है। इतना डर कि वो पूरी तरह से पागल हो जाती है अंधेरे में, जहां पे उसको एक छोटी सी रोशनी भी उसको उस डर से बचा नहीं सकती। और वही दूसरी और एक कहानी चल रही होती है एक सीरियल किलर की, जो लड़कियों को मारकर उनका सर काटता है और उस सर से फुटबॉल खेलता है और बाकी बची बॉडी को वो आग लगाकर जला देता है। अब ऐसे में इस सीरियल किलर की और इस लड़की की कहानी जो है वो आगे जाकर एक हो जाती है, यानी कि सीरियल किलर के निशाने पे ये लड़की आ जाती है। अब ऐसे में वो रात में उसके घर में घुस जाता है इसे मारने के लिए और सारे लाइट्स ऑफ कर देता है, जैसा कि इस लड़की को नाइट फोबिया होता है, जिस वजह से वो और भी डर जाती है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि उस वक्त उस लड़की की क्या सिचुएशन रही होगी। और अब ऐसे में वो उस सीरियल किलर से खुद को कैसे बचाती है, जबकि अंधेरे से वो भी खुद ज़्यादा डरती है। यानी कि एक और अंधेरे का डर और एक और सीरियल किलर का डर। लेकिन फिर भी वो कैसे खुद को सर्वाइव करती है जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। ये फिल्म जो वो काफ़ी ज़बरदस्त फिल्म है, एक बार तो आप इस फिल्म को देख सकते हो। ये आपको youtube पे फ्री में हिंदी में अवेलेबल है। अब नेक्स्ट मूवी आती है तीन। ये कोई साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म नहीं है, लेकिन यहाँ पे सस्पेंस आपको पूरा मिलेगा। यानी कि फिल्म की कहानी के साथ आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर जुड़ जाओगे। फिल्म की कहानी में एक बच्चा जो है वो किडनैप हो जाता है और उस बच्चे की किडनैपिंग का लिंक जो है वो आठ साल पहले किडनैप हुए एक बच्चे से जुड़ जाता है, जिसका इन्वेस्टिगेशन जो है वो उस लड़के का ग्रैंड पेरेंट्स कर रहे होते हैं, यानी कि अमिताभ बच्चन कर रहा होता है। अब ऐसे में करंट लड़का जो किडनैप हुआ होता है और आठ साल की जो कहानी है, इस कहानी की इन्वेस्टिगेशन एक पुलिस ऑफिसर, एक ग्रैंड पेरेंट और एक चर्च का पादरी कैसे मिलकर करते हैं, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। ये फिल्म जो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको कहानी के साथ जोड़े रखेगी। तो इस कहानी को भी बिल्कुल भी मिस मत करना। ये फिल्म भी आपको जो वो youtube पे अवेलेबल है हिंदी में। नेक्स्ट मूवी आती है टेबल नंबर 21। शायद दोस्तों बहुत से लोगों ने इस फिल्म को देखा होगा, जिन लोगों ने नहीं देखा उनके लिए फिल्म के बारे में बताता हूं कि फिल्म की कहानी में एक गेम खेला जाता है जो कि बहुत ही बड़े लेवल पे, जिसमें आखिर में जीतने वाले को 21 करोड़ का इनाम मिलता है। लेकिन ये गेम कोई बिग बॉस की तरह नहीं होता, बल्कि यहाँ पे टास्क होता है कि आपको झूठ नहीं बोलना है, और अगर आपने झूठ बोला तो आपको यहाँ पे एलिमिनेट नहीं किया जाता, बल्कि जान से मार दिया जाता है। अब ऐसे में यहाँ पे दो ऐसे कपल जो वो इस गेम के अंदर फंस जाते हैं, लेकिन इस गेम का जो पर्पस होता है, इस गेम का जो आखिर में जो सस्पेंस रिवील किया गया है, वो जानने के बाद तो आपका दिमाग ही उड़ जाएगा। यानी कि भाई सस्पेंस जबरदस्त दिया है इस फिल्म में। तो ये फिल्म जो एक बार तो जरूर देखना, हिंदी में ये फिल्म आपको youtube पे अवेलेबल है। अब नेक्स्ट फिल्म आती है वजीर, जिसके स्टारकास्ट में आपको अमिताभ बच्चन और फरहान अख्तर नजर आएंगे। दोस्तों ये फिल्म देखने के लिए आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक फिल्म की कहानी से जुड़ना होगा, क्योंकि बहुत से लोगों को ये फिल्म जो वो बोरिंग लगती है, लेकिन यहाँ पे आपको ये फिल्म तभी पूरी समझ में आएगी जब आप इस फिल्म को कंटिन्यू देख पाओगे। फिल्म की कहानी में एक मर्डर हो जाता है एक लड़की का, लेकिन एक बेबस बाप अपनी बेटी को जो है इंसाफ नहीं दिला पाता, तो ऐसे में वो एक शतरंज का गेम खेलता है और जिसके झांसे में एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है और वो पुलिस ऑफिसर को किस तरीके से वजीर बनाकर उस गेम को प्लान करता है और कैसे गेम को जीतता है, ये जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। फिल्म की कहानी बहुत ही ज़बरदस्त है, आउटस्टैंडिंग फिल्म की कहानी है। फिल्म के अंदर जो सस्पेंस दिखाया गया है, जो कि आखिर में रिवील किया है, वो जानने के बाद आपके बॉडी के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त है, इस फिल्म को एक बार आप देख सकते हो। ये फिल्म भी आपको youtube पे अवेलेबल है हिंदी में। अब नेक्स्ट फिल्म आती है दोस्तों बॉलीवुड की ओर से हसीन दिलरुबा। ये एक अंडररेटेड फिल्म है, लेकिन फिल्म की कहानी काफ़ी सस्पेंसफुल है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म की कहानी में एक लड़की जिसकी शादी हुई होती है और उसी शादी के कुछ टाइम बाद ही हस्बैंड की गैस ब्लास्ट में डेथ हो जाती है। लेकिन यहाँ पे पुलिस वालों को शक हो जाता है कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि मर्डर केस है, और उसी मर्डर के लिए वो उसकी पत्नी को गिरफ्तार करता है, क्योंकि सबको पता होता है कि उसके और उसके हस्बैंड की एक दूसरे के साथ बनती नहीं थी।
उसके जो नीड्स थे वो उसका हस्बैंड जो वो पूरा नहीं कर पाता था, जिस वजह से वो किसी और के प्यार में फंस जाती है। तो ये सारी चीज़ें होने की वजह से उसके हस्बैंड की डेथ का जो इल्ज़ाम है उसी के ऊपर आ जाता है। पर यहाँ पे सस्पेंस और बात कुछ और ही है, और वो क्या बात है, किसका मर्डर हुआ है, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। ये फिल्म तो बहुत से लोगों ने देखी होगी, अगर नहीं भी देखी होगी तो आप इस फिल्म को जाकर एक बार ज़रूर देखना। ये फिल्म आपको किसी भी OTT प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी। नेक्स्ट फिल्म का नाम है बदला, जिसके अंदर तापसी पन्नू और अमिताभ बच्चन आपको नजर आएंगे। फिल्म की कहानी में एक लड़की जो है वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ कहीं बाहर घूमने गई होती है, लेकिन उसी वक्त अचानक उसके कार से एक कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके अंदर एक नाबालिग बच्चा होता है जिसकी डेथ हो जाती है। अब ऐसे में उस बच्चे की बॉडी को जो वो कार के डिक्की में रखते हैं और उस कार को एक नदी के अंदर फेंक देते हैं। अब उस बच्चे के माँ बाप जो है वो अपने बेटे के कातिल को पता लगाने के लिए वहाँ से निकल पड़ते हैं और यहाँ पे उनको कातिल का पता चलता है, वो है तापसी पन्नू। लेकिन तापसी पन्नू जो वो काफ़ी बड़ी अमीर होती है, जिस वजह से वो एक ऐसे लॉयर को हायर करती है जो उसके केस को घुमा सके, लेकिन यहाँ पे उसे पता नहीं होता कि ये खुद घूम रही है। तो फिल्म के आखिर में उसको सजा मिलती या नहीं और किस तरीके से वो बूढ़ा बूढ़ी अपने बेटे को इंसाफ दिलाते ही जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक बार तो इस फिल्म को आपको जरूर देखना चाहिए। दोस्तों ये थी बॉलीवुड की साइकोलॉजिकल और कुछ थ्रिलर फिल्म। अगर आपको और कौन सी फिल्म के बारे में जानना है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो आज के Video में बस इतना ही। अगर Video अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए Video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।